Hello everyone, welcome to SS Education class. हम लोग आसाम हिस्ट्री को पढ़ रहे थे और लास्ट वीडियो में मैंने इंट्रोडक्शन दिया था एंशिएंट आसाम का। इस वीडियो में अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे। आशा करता हूँ आप लोग ने पिछला वीडियो देखा होगा और आप लोगों को समझ में आया होगा। उसमें थोड़ा पेशेंस रख के आप लोग देखिए और उसको समझने का कोशिश कीजिए, क्योंकि जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उसको आप लोग नोट कर लीजिए कहीं पे, जो जो मैं बोलता हूँ। और अगर किसी को पीडीएफ चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बोल देना, मैं उसमें पीडीएफ दे दूँगा। तो आज का क्लास शुरू करते हैं। आ, सबसे पहला जो है अभी आज जो हम लोग शुरू करेंगे वो है प्री हिस्ट्री। प्री हिस्ट्री को हम आ, चार भागों में बांटा गया है, चार कल्चर्स में बांटा गया है। पहला है पेलियोलिथिक कल्चर, दूसरा Neolithic culture, megalithic culture and metal age. जो पेलियोलिथिक कल्चर है सबसे पहले इसके बारे में पढ़ेंगे, फिर नियोलिथिक, फिर मेटल एज और मेगालिथिक कल्चर। पेलियोलिथिक मतलब पुराने पत्थर, जब बहुत पुराने पुराने जो पत्थर मिलते थे वो पेलियोलिथिक कल्चर्स में आ जाते हैं। उस टाइम के लोग लोग जो जो इनहेबिटेंट्स थे उनको पेलियोलिथिक कल्चर्स में रखते हैं। नियोलिथिक कल्चर मतलब नया जो पत्थर है, लिथिक मतलब होता है पत्थर, तो नया नियोलिथिक मतलब नया पत्थर के एज में जो थे उनको नियोलिथिक कल्चर में डाला गया है। मेटल एज जो आयरन एज होता है वो है मेटल एज, मेटल्स का आविष्कार जिस एज में हुआ था। एंड मेगालिथिक कल्चर मतलब बड़े बड़े पत्थर जहाँ पे मिलते हैं उनको मेगालिथिक कल्चर बोला जाता है। फिर हम लोग सेकंड इसमें चलते हैं पेलियोलिथिक कल्चर। सबसे पहला है palaeolithic culture. The earliest inhabitants were assigned to middle Pleistocene period. जो अर्ली पेलियोलिथिक कल्चर के जो अर्लीस्ट इनहेबिटेंट थे वो प्लेस्टोसिन पीरियड में रखे गए। प्लेस्टोसिन हम लोगों को पता है दो से दो पीरियड होते हैं, हाँ। उसमें से एक है प्लेस्टोसिन, एक है होलोसिन। होलोसिन हम लोगों का अभी का जो टाइम है इसको माना जाता है। प्लेस्टोसिन बहुत पुराने वक्त को माना जाता है, जब आ, बहुत ही पुराने, जब हम लोग का अर्थ फॉर्मेशन हुआ था उसके कुछ मिलियन ईयर्स बाद ही हम लोग इसको मानते हैं। And were situated in Rongram valley of Garo hills. और उधर के जो इनहेबिटेंट्स थे ये इस जगह में सिचुएटेड थे, Rongram valley of Garo hills में। उसमें से कुछ कुछ साइट्स हम लोग देख लेते हैं। ये सब साइट्स आप लोग याद रखना क्योंकि आप लोगों को तो एमसीक्यू दिया जाएगा। एमसीक्यू में क्या होता है, अगर हम लोग देख के रखते हैं तो बहुत बार ब्रेन में आ जाता है, ये क्लिक हो जाता है कि हाँ ये तो हम लोग ने देखा था। उस देखे हुए को हम लोग फिर लिख सकते हैं, और अगर देखा ही नहीं तो कुछ भी नहीं लिख सकते। उसमें चार ऑप्शंस होते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट चांसेस है, बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, तो देख के रखना ज़्यादा अच्छा है। तो सम पेलियोलिथिक साइट्स आर, इसको सीखना नहीं है पर आप लोगों को जान के रखना है।
एबे भिलियो एक्यूलियन कल्चर, जो हैंड एक्स क्लेवर टूल, थोड़ी देर बाद में इसका पिक्चर दिखाऊंगा कैसा होता है, हैंड एक्स क्लेवर टूल को यूज़ करते थे, एबे भिलियो एक्यूलियन culture. The Daphabom area of Lohit district, Lohit district Arunachal Pradesh में एक लोहित डिस्ट्रिक्ट है, उसमें दफाबुम एरिया में जो कल वो पैलेोलिथिक साइट्स मिल पाया जाता है, जहाँ पे स्टोन टूल्स का इस्तेमाल होता था। फिर है नंबर थ्री खंकुई इन उखरुल मणिपुर में। खंकुई नाम का जो साइट है वो मणिपुर में है, वो केव बेस्ड साइट है, cave based site and are placed in later. और ये जो खंकुई इन उखरुल मणिपुर है ये लेटर प्लेस्टोसिन पीरियड में रखा गया है। एक पिक्चर है, ये है वो जो थोड़ी देर पहले हम लोग ने बात किया था क्लेवर टूल, ये ये है हैंड एक्स क्लेवर टूल। फिर हम लोग देखते हैं नियोलिथिक। आप लोगों को बड़े ही पेशेंस से सुनना है और जो जो इम्पोर्टेंट मैं बता के दूंगा उन सबको आप लोग अगर हो पाएगा तो नोट कर लीजिए और हो सकेगा तो मैं पीडीएफ भी दे दूंगा। नियोलिथिक कल्चर, अभी नियोलिथिक कल्चर के बारे में पढ़ लेते हैं। These cultures performed shifting cultivation called jhum. ये जो नियोलिथिक कल्चर में ना शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता था, शिफ्टिंग कल्टीवेशन आप सबको पता होगा, इसमें क्या होता है, इसको झूम कल्टीवेशन भी बोला जाता है। इसमें एक एरिया का पार्टिकुलर एरिया में जो ट्राइब रहते हैं उसमें वो जगह को पहले उसका ट्रीज को जला देते हैं, फिर उस ट्रीज का जो उन सब ट्रीज में से जो ऐश निकलता है उस ऐश को फर्टिलाइज़र के हिसाब से यूज़ करते हैं और उसी पार्टिकुलर जगह में जहाँ पे ये जलाया गया है फॉरेस्ट, ये फॉरेस्ट एरिया में होता है, उस जगह में फिर कल्टीवेट करते हैं और फिर बाद में जब इसका फर्टिलिटी ख़त्म हो जाता है वो लोग शिफ्ट कर लेते हैं, इसीलिए इसका नाम शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी है और झूम कल्टीवेशन भी इसका नाम रखा गया है। तो नियोलिथिक कल्चर्स में ये कल्टीवेशन प्रैक्टिस किया जाता था। इसमें कुछ कुछ साइट्स है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग को याद रखना है। दाउजोली हेडिंग इन दिमा हासाओ, दिमा हासाओ में दाउजोली हेडिंग है। आ, कुछ दिन पहले भी कुछ आ, एक साल शायद से पहले ये न्यूज़ में भी था दाउजोली हेडिंग, दाउजाली हेडिंग। और फिर Sarutaru in Kamrup district, Kamrup district में सरुतारू नाम का एक जगह है, वो नियोलिथिक कल्चर उधर था। सेल्वा Selvagiri in the Garo hills और Selvagiri in the Garo hills ये भी एक नियोलिथिक साइट है। फिर मेटल एज, हम लोगों के इधर कोई भी मेटल एज नहीं मिलता है, मतलब कोई भी आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं है मेटल एज को लेके, copper, bronze, iron age culture ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, मेगालिथिक कल्चर है। मेगालिथिक कल्चर मतलब बड़े बड़े पत्थर इधर देखा जाता है। कुछ एक साल हो गया होगा शायद से वो हम लोगों का मेगालिथ उधर मिला है, आ, डिमा हासाओ में। तो इसके बारे में भी उस दिन बात हो रहा था, तो ये तो अच्छा ठीक है करंट अफेयर्स में नहीं है, पर तब भी आ, हो सकता है तो आप वो दावजले हेडिंग ये सब याद रखना। तो हम लोग मेगालिथ के बारे में पढ़ लेते हैं, हम लोग के आसाम के इस तरफ मेगा नॉर्थ ईस्ट में मेगालिथिक कल्चर कैसा होता था। ये जो मेगालिथिक कल्चर है, there is a rich megalithic culture, और ये हम लोगों का मेगालिथिक जो कल्चर है बहुत ज़्यादा इधर पाया जाता था और आज तक ये कंटिन्यू होता है the Khasi and the Naga people में। The affinity is with South East Asia, और ये साउथ ईस्ट एशिया के साथ ज़्यादा मिलता जुलता दिखाई देता है। साउथ ईस्ट एशिया जैसे कि म्यांमार हो गए, थाईलैंड हो गए, ये सब साउथ ईस्ट एशिया में आते हैं, तो इन सब के साथ ज़्यादा मिलते जुलते दिखाई देते हैं। एफिनिटी उसके उन सब की तरफ है, मतलब साउथ ईस्ट एशिया की तरफ थोड़े मिलते जुलते हैं। Pre historic period of Assam, अभी हम लोग pre historic period of Assam की तरफ बढ़ते हैं। The first large find of the later Neoliths, later Neoliths को फाइंड करने वाले जो व्यक्ति थे वो मिस्टर डब्ल्यू पेनी थे, जो कि एक टी प्लांटर हुआ करते थे विश्वनाथ के, जो सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट में है। जब वो अपने ग्राउंड को डिग कर रहे थे तब उनको ये ये फाइंडिंग उन्होंने किया था। इट हैड बीन केप्ट, और ये जो उनको जो इनको जो एविडेंसेस मिला था उसको इंडियन म्यूजियम कलकत्ता में रखा गया है। फिर जो J H Hutton in his article pre history of Assam, उनके article pre history of Assam में क्लासिफाइड करते हैं ground and polished ground and polished stone tools into three types. उन्होंने ग्राउंड एंड पॉलिश्ड स्टोन को तीन टाइप में बांटा गया बांटा है, long, narrow and triangular, more or less rectangular, the shoulder type. Of the shoulder type one is found at Kanarpara Cachar. Kanarpara Cachar में एक शोल्डर टाइप का स्टोन जो है वो मिलता है। तीन टाइप के जे एच हटन ने आ, तीन टाइप के pre history of Assam classified किया था ग्राउंड, उसको तीन बेसिस में, long, narrow and triangular, more or less rectangular and the ground shoulder type. उस शोल्डर टाइप में एक फाउंड होता है कनारपाड़ा काछार में एंड वन एट विश्वनाथ में। और दो स्टोन फिर से डिस्कवर किया गया है सिंहभूम में, जो कि आज प्रेजेंट बांग्लादेश में पाया जाता है, Singhbhum. H Dani divided Assam into six district zone, और ये थोड़ा आप लोग याद रखना कि सिक्स डिस्ट्रिक्ट जोन्स में एच डनी ने डिवाइड किया था हम लोग का नियोलिथिक कल्चर के स्टडी के लिए। पहला है Cachar hills, Sadiya frontier zone, तीस, तीसरा है नागा हिल्स जोन, फोर्थ है खासी हिल्स जोन, फिफ्थ है गारो हिल्स जोन एंड सिक्स्थ है ब्रह्मपुत्र वैली। देखिए आप लोग इन सबको सुनते रहिए ध्यान से, सुनने से क्या होता है आप लोग अभी फिर से जब इन इसको पढ़ेंगे तो ज़्यादा याद रहेगा, इसलिए ध्यान से सुनिए। और जहाँ जहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा वो मैं बता के देता हूँ, वो सब आप लोग नोट कर लीजिए और पीडीएफ भी मैं सेंड कर दूँगा, अगर चाहिए तो कमेंट कर दीजिए। Thank you. जय हिंद, जय आसाम।